नमस्कार दोस्तों, जीके ट्वेंटी फोर टेक में आपका स्वागत है। दोस्तों जो group 4 के दो हज़ार सोलह में जो भी पेपर हुए हैं उनको हम सोल्व करने वाले हैं, जिसमें आज सामान्य ज्ञान हमने रखा है और आगे जो क्लास आएगी वो कंप्यूटर की होगी, जो इस डेट में हुआ है अट्ठारह दिसंबर दो हज़ार सोलह को। इसका कंप्यूटर वाला हम अलग से एक एक पोर्शन लेके आ रहे हैं, जीके का अलग, कंप्यूटर का अलग। और जिन्होंने जो चैनल पर अभी नए हैं, जिनको अभी पता नहीं है कि हम कौन कौन सी सीरीज हो चुकी है, तो दो हज़ार अट्ठारह के पूरे पेपर हम सोल्व कर चुके हैं जो प्ले लिस्ट में डले हुए हैं, आप वहाँ से देख सकते हैं। आज हम स्टार्ट करते हैं दो हज़ार सोलह के पेपर्स, ठीक है। तो हमारा सामान्य ज्ञान का सबसे पहला क्वेश्चन होगा कि निम्नलिखित में से उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन सम्मेलन नाटो दो हज़ार सोलह में कहां आयोजित किया गया था? ठीक है, ये नाटो दो हज़ार सोलह का जो करंट का क्वेश्चन है ये दोस्तों, ये पोलैंड में किया गया था, ठीक है, ये पोलैंड। तो आप ध्यान रखिएगा, सामान्य ज्ञान को सामान्य ज्ञान ना माने, इसमें करंट भी बहुत बड़ा पार्ट होता है, आपको इसमें आगे पता चल जाएगा, ठीक है। तो दो हज़ार अट्ठारह में मैंने बताया है आपको उस, हर क्लास में कि कितना करंट आता है। चलिए आज दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं हम। मध्य प्रदेश राज्य में कुल कितने जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र है? तो इसमें टोटल तीन जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र है। मैंने गूगल पे सर्च किया है और आप एक बार चेक कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस राज्य ने देश की सर्वप्रथम लिफ्ट सिंचाई परियोजना का उद्घाटन किया है? ठीक है, तो किस राज्य ने किया है आपका? ये आंध्र प्रदेश ने किया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। हमारा चौथा क्वेश्चन है, सैन्य अभ्यास हैंड इन हैंड भारत और किस देश के बीच होता है? तो हैंड इन हैंड भारत और चीन के बीच में होता है दोस्तों। किसके बीच? भारत और चीन के बीच में ये होते होता है अभ्यास। और अगला क्वेश्चन है हमारा कि मध्य प्रदेश में उस्ताद अलाउद्दीन खान ने निम्नलिखित में से कौन से भारतीय शास्त्रीय संगीत घराने का आरंभ किया? तो मेहर घराने का इन्होंने आरंभ किया था, मेहर घराने से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश के आदिवासी आदिवासियों में किस महिला को गोधारिन कहा जाता है? गोधारिन का मतलब यह होता है कि जो हाथों पे जो कलाकृति होती है, कुछ तो भी बनाए जाते हैं, चित्र या नाम लिखे जाते हैं, उनको गोधना कहते हैं। और इस कला को करने वाली को जो लेडीज़ होती है उनको गोधारिन कहा जाता है। और इस कला को पूरे को क्या कहा जाता है? गोदना कलाकार, ठीक है, उन कलाकार को गोदना कलाकार कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के पूर्व राज्यपाल राम नरेश यादव, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस राज्य से थे? तो ये उत्तर प्रदेश से थे और ये दो हज़ार सोलह में ये हुआ था, तो उस टाइप का करंट अफेयर का क्वेश्चन ये है। तो आप इस टाइप के जो भी है करंट के क्वेश्चन देखते हुए चले, ठीक है। हम आठवां क्वेश्चन देख लेते हैं कि राष्ट्रीय प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय प्रेस दिवस कब मनाया जाता है आपका? सोलह नवंबर को मनाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भीमगढ़ बांध का निर्माण निम्नलिखित में से किस नदी पर किया गया है? भीमगढ़ बांध का निर्माण कौन सी नदी पर हुआ है? ये बेनगंगा नदी पर हुआ है, ठीक है। कौन सी नदी पर? बेनगंगा नदी पर, याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगला क्वेश्चन से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप group 4 के सच में अच्छे से तैयारी कर रहे हैं, अगर आपने सोचा है कि ये मेरा लास्ट एग्जाम है और इसी को क्वालिफाई करना है, अगर लास्ट सोच के बैठे हैं, तो उन लोगों को मैं बता दूं कि आप टेस्ट लगाना स्टार्ट कर दें। वो टेस्ट आपको केवल एक ही ऐप पर मिलेगा जो परीक्षा ऐप पर है। मैंने सर्च किया है, किसी भी एप्लीकेशन पे ये नहीं मिल रहा है। एक परीक्षा एप्लीकेशन ऐसी है जो एमपी के बारे में सोचती है, उन्होंने डाल के रखा है। और आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं इसमें अगर आप ये कोड डालते हैं G K twenty four tech fifty, तो आपको वो आधी कीमत में हो जाएगा, ठीक है, आपको बिल्कुल फिफ्टी परसेंट ऑफ हो जाएगा। तो आप इसको खरीद के और लगा सकते हैं। आपको दोस्तों सौ डेढ़ सौ रुपये का तो नाश्ता आराम से कर ही जाते होंगे, क्यों ना आप अगर आप लास्ट एग्जाम का सोच के बैठे हैं तो आप एक बार इसको खरीदें और इसको टेस्ट ज़रूर लगाएं, क्योंकि इससे बहुत हेल्प मिलेगी आपको। और आपको टाइमिंग का भी समझ में आएगा और किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, उसमें करंट के क्वेश्चन भी वो सेट में देते हैं, तो आपको सब समझ में आएगा। तो आप उसको लगाना ना भूलें, टेस्ट तो कम से कम एटलीस्ट लगाएं, इससे आपको अपने बारे में पता चलेगा कि आपका लेवल कितना है, ठीक है। चलिए हम आगे के क्वेश्चन की बात कर लेते हैं कि अहिराई अहिराई निम्न में से किस जनजाति का मुख्य परंपरागत नृत्य है? अहिराई किसका है आपका? भारिया जनजाति का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसने विश्व निवेश रिपोर्ट दो हज़ार सोलह की जिसने भारत को दसवें स्थान पर रखा है? तो ये विश्व निवेश रिपोर्ट दो हज़ार सोलह किसने जारी की थी? ये ये आपकी की थी अक्टा अंकटांड, यानी कि संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन, ठीक है, इसने की थी। और अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर चेदी राज्य बसा था? कौन सी नदी के तट पर चेदी राज्य बसा था? आपका बेतवा नदी के तट पर चेदी राज्य बसा था। अगला क्वेश्चन है हमारा, जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार मध्य प्रदेश में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार इक्कीस दशमलव एक परसेंट है। अभी तक दो हज़ार ग्यारह के बाद से जनगणना नहीं हुई है, इसलिए यही आंकड़ा आपका याद रखिएगा आप, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित निम्नलिखित में से किस देश ने एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप दो हज़ार सोलह जीती? दोस्तों ये भी करंट का क्वेश्चन है, दो हज़ार सोलह में करंट में पूछा गया था। तो आप देख सकते हैं कि चार से पाँच क्वेश्चन अभी आ चुके हैं करंट के, तो आपको करंट अच्छे से पढ़ना है। और अगर आप इसका आ, सही आंसर होगा पाकिस्तान। और अगर आपने आपको पता नहीं है कि करंट कहाँ से पढ़ें, क्या पढ़ना है, तो प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं, मैंने उसमें बताया है कि करंट आपको कहाँ से पढ़ना है और कितना पढ़ना है और क्या क्या पढ़ना है। तो आप वो क्लास ज़रूर देखें, आपको बहुत हेल्प मिलेगी एग्जाम में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में हुआ था? ये महू में हुआ था भीमराव अंबेडकर का जन्म। और अभी करंट का आपको क्वेश्चन बता दूं मैं कि जो महू का नाम है ये बदलकर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नाम पर रख दिया गया है। आपको क्वेश्चन आने वाली एग्जाम्स में इस टाइप से मिल सकता है कि महू का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है, तो आप डॉक्टर भीमराव अंबेडकर लगा के आए। अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश प्रदेश मध्य प्रदेश का प्रतिष्ठित कालिदास सम्मान किस वर्ष से गठित किया गया, यानी कि कालिदास सम्मान कब से दिया जाने लगा है? ये आपका कालिदास सम्मान उन्नीस सौ अस्सी से दिया जा रहा है, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किस संगठन ने चंडीगढ़ के पी पीईसी विश्वविद्यालय में कल्पना चावला चेयर चेयर की स्थापना की? किसने की है? रेल मंत्रालय ने, ठीक है, उस टाइम का करंट का क्वेश्चन है।
अब दोस्तों ये हमारे सत्रह क्वेश्चन जो एमपी जीके से पूछे जाते हैं, यानी सामान्य ज्ञान देके रखा है उन्होंने, उसमें से आप देख सकते हैं कि करंट के क्वेश्चन भी काफ़ी बने हैं और आपके एमपी के भी आप क्वेश्चन देख सकते हैं, उसी से करंट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप करंट भी पढ़िएगा अच्छे से। और ये सत्रह क्वेश्चन हो गए हैं। अगला हमारी जो क्लास होगी जो हम कल डालेंगे वो आपकी कंप्यूटर की होगी। इसी इसी पेपर में जो कंप्यूटर हुआ है उसकी हम अगली क्लास लेके आएंगे। दो वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा है। ठीक है, वीडियो को वॉच करने के लिए thank you so much.